हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Kanhaiya, Bikaner Rajasthan से साइकेट्रिस्ट, मनोचिकित्सक, काउंसलर, सेक्सोलॉजिस्ट और डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट, नशा मुक्ति विशेषज्ञ। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार-बार, अ, मेरे वीडियोस पे मुझसे पूछा जाता है, यूट्यूब पर पूछा जाता है कि सर हमारे दिमाग के अंदर बहुत ज़्यादा विचार चलते रहते हैं, कंटिन्यूअस हमारे दिमाग के अंदर एक के बाद एक लगातार विचार चलते रहते हैं और इन विचारों की वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, ओवर थिंकिंग रहती है। इस ओवर थिंकिंग को रोकने की, विचारों को रोकने की, विचारों को हटाने की, विचारों को दबाने की, विचारों को खत्म करने की, या ऐसी कोई दवा जिससे हम विचारों से पीछा छुड़वा ले, तो इसकी कोई सबसे बेस्ट मेडिसिन कौन सी है कि हम वो दवा ले लें और हम ओवर थिंकिंग से फ्री हो जाएं। हम जो ये, अ, लगातार हमारे दिमाग के अंदर जो थॉट्स की ट्रेन चलती है, विचारों की जो एक रेल बन जाती है, लगातार एक के बाद एक के बाद एक लगातार जो थॉट्स आते रहते हैं, इससे हम फ्री हो जाएं। इसकी कोई बेस्ट मेडिसिन है तो आप वो हमें बताएं। तो दोस्तों, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगर आपका भी यही प्रश्न है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, समझिएगा जो कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को समझा रहा हूं, जो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं। दोस्तों, इस दुनिया के अंदर थॉट्स को चेंज करने की, थॉट्स को बदलने की ऐसी कोई सी मेडिसिन नहीं आती जो हमारे अंदर विचारों को बदल दे या विचारों को हटा दे या विचारों को रोक दे या नए विचार हमारे अंदर इंस्टॉल कर दे। ओवर थिंकिंग को रोकने की ऐसी कोई मेडिसिन नहीं आती कि हम यूं सोचे कि वो दो गोली खा ली और हम हमारे विचारों को चेंज कर लेंगे, हम हमारे विचारों को बदल लेंगे। दोस्तों, हमारे अंदर जो थॉट्स आते हैं वो थॉट्स लर्निंग से आते हैं। अगर इस तरह की दवाएं आती कि आप दवा खा लेते और आपके अंदर विचार बदल जाते, विचार जो आपके दिमाग के अंदर वो डिलीट हो जाते तो और नए विचार आपके अंदर इंस्टॉल हो जाते, तो मार्केट के अंदर इस तरह की भी मेडिसिन मिलती कि गोली खाओ आपके अंदर ये विचार आ जाएगा, गोली खाओ आपके अंदर जो मेडिकल नॉलेज है वो आ जाएगा, आप डॉक्टर बन जाएंगे, गोली खाओ आप सीए बन जाओगे, गोली खाओ आप आईएएस ऑफिसर बन जाओगे, आईएएस ऑफिसर वाले जो थॉट्स है वो आपके दिमाग के अंदर आ जाएंगे, आपके अंदर वो कंटेंट आ जाएगा जो कंपटीशन क्रैक करने के लिए जरूरी है। मार्केट के अंदर इस तरह की दुकानें खुल जाती कि भाई ये गोली खाओ और इससे आपके अंदर जितनी भी मेडिसिन है उसके थॉट्स आपके अंदर आ जाएंगे, ये गोली खाओ आपके अंदर पॉजिटिव थॉट्स आ जाएंगे, ये गोली खाओ आपके अंदर जिस प्रकार के भी आप थॉट्स चाहते हो आपके अंदर बिजनेसमैन के थॉट्स आ जाएंगे। दोस्तों, इस तरह की कोई दवा नहीं आती जो हमारे अंदर या तो विचार इंस्टॉल करती है या विचारों को अनइंस्टॉल करती है, विचारों को डिलीट करती है, विचारों को हटाती है। ऐसी कोई मेडिसिन नहीं आती। थॉट्स जो क्रिएट होते हैं, थॉट्स लर्निंग से क्रिएट होते हैं। हमारी बचपन से लेकर अब तक की जितनी भी लर्निंग है हमारी, आप अगर अपने ऊपर गौर करोगे, आप अगर अपने ऊपर फोकस करने की कोशिश करोगे, इस चीज पर ध्यान देने की कोशिश करोगे कि बचपन से आपका जैसा सोशल एनवायरनमेंट रहा है, जैसा आपका फैमिलियल एनवायरनमेंट रहा है, जैसा आपका एजुकेशनल एनवायरनमेंट रहा है, जैसा आपका ज्योग्राफिकल एनवायरनमेंट रहा है, इन एनवायरनमेंट के आधार पर ही आपके दिमाग का एक थॉट प्रोसेस है। आपके दिमाग के अंदर ये विचार चलते हैं जो आपकी लर्निंग से क्रिएट हुए हैं। आपने कोई गोली नहीं खाई है कि आपका जो वर्तमान में जो थॉट प्रोसेस चल रहा है, जो आपकी पर्सनैलिटी बनी हुई है, वो किसी दवा के कारण नहीं बनी है, ये लर्निंग के कारण बनी है। दोस्तों, जो थॉट्स होते हैं हमारे दिमाग में, अगर पॉजिटिव थॉट्स आ रहे हैं, कोई अगर आपको पॉजिटिव पर्सनैलिटी दिख रहा है तो वो भी लर्निंग की वजह से पॉजिटिव बना है। वो ऐसा नहीं कि कोई गोली खा के वो पॉजिटिव बना है। और अगर कोई नेगेटिव पर्सनैलिटी, अगर आप किसी को नेगेटिव सोच वाले व्यक्ति को देखते हो या आपके अंदर नेगेटिव थॉट्स हैं, तो ये नेगेटिव थॉट्स भी कहां से आए हैं? लर्निंग से आए हैं। हमारे पास्ट में कुछ इवेंट्स जो है थे, अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स थे, जिनको रॉन्ग वे में एक्सप्लेन किया गया और वो एक्सप्लेनेशन है वो हमारे अंदर सबकॉन्शियस माइंड के अंदर पैटर्न्स के फॉर्म में स्टोर हो गया। अब जब भी हमें उस तरह के इवेंट्स हमारे आसपास में दिखते हैं, हमारे आसपास कोई भी ऐसी चीज होती है जो उससे सिमिलर हो, तो हमारे दिमाग के अंदर ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स आने लग जाते हैं। तो दोस्तों, ये जो थॉट प्रोसेस है जो हमारे दिमाग के अंदर चलता है, जो हमारी पर्सनैलिटी है, वो लर्निंग का हिस्सा है। तो अगर हम पॉजिटिव हैं तो ये भी लर्निंग की वजह से आया, पॉजिटिव थॉट है, इसकी गोली खा के हम पॉजिटिव नहीं हुए हैं। और अगर हम नेगेटिव है किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के अंदर या हम नेगेटिव सोचते हैं, तो ये भी हमारी लर्निंग की वजह से है, ये दवा खा के नहीं हुआ है। तो इस चीज को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना कि इस दुनिया में ऐसी कोई दवा नहीं आती जो आपके विचारों को बदल दे या जो आपके विचारों को खत्म कर दे, विचारों को कम कर दे या विचारों को डिलीट कर दे या आपके दिमाग से विचारों को बाहर निकाल दे। ऐसी कोई मेडिसिन नहीं आती। अगर आप अपने थॉट्स को चेंज करना चाहते हैं, अगर आप अपने थॉट्स को बदलना चाहते हैं, अपने दिमाग को ओवर थिंकिंग से फ्री करना चाहते हैं, तो हमें लर्निंग के मोड पर जाना पड़ेगा, हमें सीखना पड़ेगा, हमें लर्न करना पड़ेगा पॉजिटिव कैसे हुआ जाए, पॉजिटिव कैसे थॉट डेवलप की जाए। इसी के लिए एक थेरेपी जरूरत पड़ती है जिसको CBT बोलते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। इसके मैंने 13 या 14 वीडियोस मैंने अपलोड कर रखे हैं, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं और कैसे आप अपने अंदर एक पॉजिटिव पर्सनैलिटी डेवलप कर सकते हैं, अपने आप को पॉजिटिव बना सकते हैं, उसके ऊपर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अपने डे टू डे लाइफ में जब आप कंटिन्यूस प्रैक्टिस करते हैं तो धीरे धीरे आपका जो थॉट प्रोसेस है वो सही वे में इंस्टॉल होने लग जाता है, पॉजिटिव वे में इंस्टॉल होने लग जाता है। तो अगर आप अपने आप को पॉजिटिव बनाना चाहते हो, आप अपने आप को विचारों से फ्री करना चाहते हो, अगर आप अपने थॉट्स को हटाना चाहते हो, अगर आप किसी भी सिचुएशंस के अंदर मस्त रहना चाहते हो, जबरदस्त रहना चाहते हो, तो दोस्तों इसकी कोई दवा नहीं होती। इसके लिए तो हमें लर्निंग मोड पर जाना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा और सीखने के अंदर टाइम लगता है। इंस्टेंट लर्निंग कहीं पे भी नहीं है। अगर कहीं पर भी ये हम सुनते हैं 5 मिनट में पॉजिटिव बनो, 10 मिनट में पॉजिटिव बनो, 15 मिनट में पॉजिटिव बनो, 2 दिन में पॉजिटिव बनो या 10-15 दिन तक आप इसकी प्रैक्टिस करो, आप पॉजिटिव हो जाओगे। दोस्तों पॉजिटिव जो होना है एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, आपको कंटिन्यूअस एक लर्निंग मोड में रहना होता है, कंटिन्यूअस आपको एफर्ट्स डालने होते हैं। लगातार जब आप अपनी कॉन्शियस करेक्शन के मोड में चले जाते हो तो धीरे धीरे आपकी एक हैबिट बन जाती है हर थॉट को करेक्ट करने की, और जैसे जैसे आप करेक्ट करते चले जाते हो, पॉजिटिव होते चलते चले जाते हो, तो फाइनली आप एक ऐसी पर्सनैलिटी बन जाते हो जो पूरी तरह से क्या होती है, हर सिचुएशन के अंदर पॉजिटिव है, जिसके दिमाग में कोई भी परिस्थिति हो, चाहे कितना ही टफ से टफ मोमेंट क्यों ना हो, उसमें वो हमेशा पॉजिटिव ही रहता है। तो अपने लर्निंग मोड को ऑन कीजिए, अपनी कॉन्शियस लर्निंग को बढ़ाइए ताकि आप एक पॉजिटिव पर्सनैलिटी के रूप में बाहर आ सकें। दवा जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे जो फिजियोलॉजिकल जो कंपोनेंट है, किसी भी प्रॉब्लम का जो फिजियोलॉजिकल कंपोनेंट है, जो केमिकल इंबैलेंसिंग है, उसको मेडिसिन ठीक करती है, उससे हमें अच्छा फील होता है। लेकिन जो साइकोलॉजिकल जो पार्ट है, जो साइकोलॉजिकल कंपोनेंट है, उसके ऊपर मेडिसिन वर्क नहीं करती। हाँ, उसको स्लो कर सकती है लेकिन उसको खत्म नहीं करती। उसको खत्म करने के लिए आपको अपने लर्निंग मोड पर जाना पड़ेगा। तो इसकी कोई ऐसी दवा नहीं आती, सबसे कोई बेस्ट मेडिसिन जो है वो है लर्निंग। जीवन में सीखना ही पड़ेगा। अगर हम प्रॉपर तरीके से सीखेंगे, CBT की प्रॉपर प्रैक्टिस करेंगे, तो हम इस चीज से प्रॉपर तरीके से बाहर भी आ जाएंगे। एक साइंटिफिक वे है जिससे हम प्रॉपर तरीके से बाहर आ सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।